ले लक्ष्मी इधर आ।
गुड आफ्टरनून स्टूडेंट्स, आज हम BSc part second year organic chemistry chapter one के पार्ट IR Spectroscopy की एप्लीकेशंस को डिटेल में स्टडी करेंगे कि IR Spectroscopy के क्या अनुप्रयोग या उपयोग हो सकते हैं। इस पर कई बार छोटा क्वेश्चन आता है कि स्पेक्ट्रोस्कोपी या IR Spectroscopy के हमारे लिए क्या उपयोग हैं। इसके नोट्स मैंने व्हाट्सएप ग्रुप में डाल दिए हैं। मैं इसके के जो उपयोग हैं मेनली मैंने इसमें जो कवर किए हैं सिक्स यूजेज, एप्लीकेशन, उपयोग, अनुप्रयोग, ये कवर किए हैं। तो हम देखते हैं कि IR Spectroscopy के, के क्या-क्या अनुप्रयोग हो सकते हैं। ठीक है, पहला अनुप्रयोग हम इसमें देखते हैं कि किसी ऑर्गेनिक कंपाउंड यानी कार्बनिक पदार्थ की पहचान करने में IR Spectroscopy का यूज कैसे किया जा सकता है। देखिए, IR Spectroscopy में मैंने आपको दो रीजन बताए थे। एक रीजन तो था क्रियात्मक समूह यानी फंक्शनल ग्रुप वाला रीजन, दूसरा रीजन था फिंगरप्रिंट रीजन। फिंगरप्रिंट रीजन के द्वारा हम किसी कंपाउंड को बहुत ही आसानी से पहचान सकते हैं। इसके लिए हम क्या करेंगे, हम वो कंपाउंड लेंगे, उसका मशीन के द्वारा IR Spectroscopy metre से स्टडी करके उसका आईआर स्पेक्ट्रा प्राप्त करेंगे और उस स्पेक्ट्रा को हमारे पास जो पहले से प्राप्त स्पेक्ट्रा है उनसे कंपैरिजन करेंगे। जिस कंपाउंड के साथ वो कंपैरिजन मैच करेगा यानी कि हमारा जो अज्ञात पदार्थ है वो वही अज्ञात पदार्थ है। जैसे हमने एन हेक्सानेल का आईआर स्पेक्ट्रा लिया और उस आईआर स्पेक्ट्रा को हमारे पास जो विभिन्न स्पेक्ट्रा पहले से हैं उनसे उसकी तुलना की, तो जिस स्पेक्ट्रा से इस अज्ञात कंपाउंड का स्पेक्ट्रा मैच किया तो हमें वो कंपाउंड यानी पदार्थ पहचानने में आ जाएगा कि वो पदार्थ कौन सा है। ये बात आप लोगों को आई और समझ में? जी, ये एन हेक्सानेल का आईआर स्पेक्ट्रा है ये।
कहाँ जानी थे?
अब qualitative determination of functional group यानी कि
कल भी एक सौ बीस रुपए वो मिले थे जो मैंने वो एसी पे रख दिया।
उसके तो कपड़ों में बहुत होंगे पैसे।
मैं कहाँ रखने जाऊंगी? हैं?
यानी कि किसी कंपाउंड में जो फंक्शनल ग्रुप यानी क्रियात्मक समूह अवेलेबल हैं उनका ही क्वालिटेटिव स्टडी कैसे की जाती है,
तो जो न्यू
आपके मैं रख लूंगा बेटा।
जी है ना। देखिए, कि किसी अवशोषण बैंड की पीक की इंटेंसिटी कितनी है, उस इंटेंसिटी के आधार पे ये हम अनुमान लगा सकते हैं कि वो क्रियात्मक ग्रुप उस पर्टिकुलर पदार्थ में कितने अवेलेबल हैं।
नीचे टांग कर वापस कर।
जैसे कार्बन ट्रिपल बंद carbon, carbon triple bond nitrogen, तो इसकी मीडियम पीक आएगी 2200 से अबाउ।
नहीं
अगर कार्बन ट्रिपल बॉन्ड कार्बन की बात करें तो इसकी मीडियम टू वीक पीक आएगी 2100 पे। कार्बन डबल बॉन्ड कार्बन 1600, 1650 के आसपास। बेंजीन रिंग के लिए जो पीक आती है वो 1600 यानी 1400 से 1600 के बीच में स्ट्रॉन्ग टू वीक पीक प्राप्त होती है। इस तरह यहाँ पर डिफरेंट एग्जाम्पल दे रखे हैं कि किस कंपाउंड के पीक कितने पे आएगी। जैसे हम ओ एच अल्कोहल की बात करें तो ओ एच में ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के बीच में जो सिंगल बंद है उसके स्ट्रेचिंग यानी तनन कंपन के कारण 3200 से 3600 सेंटीमीटर की घात माइनस वन पे हमें पीक प्राप्त होती है।
मैं तो मान रहे इधर आजा धूप में अपन को क्या लगा रहेगी धूप।
हम अब जब नेक्स्ट इसका एप्लीकेशन पार्ट को देखते हैं तो देखते हैं कि हाइड्रोजन बॉन्डिंग की पहचान करना और हाइड्रोजन बॉन्डिंग में अंतर करना। देखिए, हाइड्रोजन बॉन्डिंग दो प्रकार की होती है, एक होती है अंतराणविक हाइड्रोजन बॉन्डिंग, एक होती है अंतःआणविक हाइड्रोजन बॉन्डिंग। अंतराणविक हाइड्रोजन बॉन्डिंग जो एक ही कंपाउंड में होती है और अंतःआणविक मतलब जो दो अलग-अलग कंपाउंड में हाइड्रोजन बॉन्डिंग पाई जाती है। जैसे अगर हम इसका एग्जांपल है ऑर्थोनाइट्रोफिनॉल, ऑर्थोनाइट्रोफिनॉल में इंट्रामोलिकुलर हाइड्रोजन बंध है, जबकि पैरानाइट्रोफिनॉल में इंटरमोलिकुलर हाइड्रोजन बंध है।
तो थोड़ा सा मामा के गंदे।
तो जो पैरानाइट्रोफिनॉल है उसमें हमें हाइड्रोजन बॉन्डिंग के कारण शार्प बैंड प्राप्त होता है। क्यों? देखिए, जो इंट्रामोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग है, ये फर्स्ट वाली, फर्स्ट वाली जो इंट्रामोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग है वो स्ट्रॉन्ग होती है, और स्ट्रॉन्ग हाइड्रोजन बॉन्डिंग के कारण हाइड्रोजन दोनों ऑक्सीजनों के बीच में स्ट्रॉन्गली जुड़ा रहता है, तो वो हाइड्रोजन स्ट्रेचिंग फ्रिक्वेंसी यानी स्ट्रेचिंग कंपन यानी तनन कंपन प्रदर्शित नहीं कर पाता। तनन कंपन जब प्रदर्शित नहीं कर पाता है तो उसके लिए जो आईआर स्पेक्ट्रो में अवशोषण बैंड प्राप्त होता है वो वीक बैंड प्राप्त होता है। लेकिन पैरानाइट्रोफिनॉल में इंटरमोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग है, इंटरमोलिकुलर यानी अंत आणविक, अंत आणविक हाइड्रोजन बॉन्डिंग कमज़ोर होती है। बॉन्डिंग कमज़ोर होने के कारण ऑक्सीजन हाइड्रोजन बंध जो मेन कंपाउंड का है वो स्ट्रांग हो जाता है, और और हाइड्रोजन दूसरी तरफ हाइड्रोजन बॉन्डिंग नहीं है, इसलिए हाइड्रोजन दूसरी साइड से फ्री रहता है, इसलिए वो तनन कंपन ईजिली प्रदर्शित करता है। तो जब तनन कंपन ईजिली प्रदर्शित करता है तो उसके लिए जो आईआर स्पेक्ट्रा में हमें ग्राफ प्राप्त होता है वो ग्राफ भी शार्प यानी तीखा प्राप्त होता है।
दो मिनट बस एक जो एक कपड़े और एक कपड़ा और।
तो इससे हम अनुमान लगा सकते हैं। मतलब ऑर्थोनाइट्रोफिनॉल में जो पीक प्राप्त होगी वो कमज़ोर प्राप्त होगी और पैरानाइट्रोफिनॉल में पीक शार्प यानी स्ट्रॉन्ग प्राप्त होगी। क्यों? क्योंकि पैरानाइट्रोफिनॉल की hydrogen bonding, intermolecular hydrogen bonding जो कि वीक है।
या तो उसको छोड़ दो। हाँ। है ना, ये गुड्डू रख दो, चल ले जा साड़ी। हाँ। बाकी तो चलते रहेंगे और क्या करेंगे।
अब अगले कंपाउंड की अगर हम बात करें, अगला कंपाउंड में हम क्वांटिटेटिव एनालिसिस की बात करते हैं।
नहीं है ना नीचे बनाने के लिए
क्वांटिटेटिव एनालिसिस का मतलब है मात्रा का निर्धारण, किस कंपाउंड की कितनी मात्रा है इसका IR Spectroscopy से किस प्रकार से निर्धारण किया जा सकता है, है ना, किस प्रकार से हम उसका निर्धारण कर सकते हैं। देखिए, हम ये देखेंगे कि किसी कंपाउंड के लिए जो अब्जॉर्प्शन बैंड प्राप्त हो रहा है उस अब्जॉर्प्शन बैंड की इंटेंसिटी कितनी है। अगर इंटेंसिटी ज़्यादा है यानी कि कंपाउंड की मात्रा या प्रतिशत मात्रा भी ज़्यादा है, और अगर इंटेंसिटी कम है तो कंपाउंड की मात्रा या कंपाउंड की प्रतिशत मात्रा भी कम है, है ना, राइट। अब देखिए ये कंपाउंड की मात्रा है ये किस तरह से है, ये ऑर्थो मेटा पैरा, हमने एग्जाम्पल, अ, जो लिया है वो लिया है जाइलिन का। जाइलिन क्या होता है? जाइलिन होता है कि बेंजीन रिंग है जिसमें दो methyl C H three group जुड़े हुए हैं। ये जो दो सी एच थ्री यानी मेथिल ग्रुप जुड़े हुए हैं, इनकी पोजीशन आर्थो है तो पीक आएगी 740 पे, मेटा है तो पीक आएगी 880 पे, और पेरा है तो पीक आएगी 830 सेंटीमीटर की घात माइनस वन पे। तो तीन तरह के हमारे पास पीक है, ऑर्थो, मेटा, पैरा। ऑर्थो की पीक है 740 सेंटीमीटर की घात माइनस वन, मेटा 880 सेंटीमीटर की घात माइनस वन और पैरा 830 सेंटीमीटर की घात माइनस वन। अब ये तीनों कंपाउंड मिला के क्या बनाएँगे? ये तीनों कंपाउंड मिल के हमारे पास बन रहे हैं 100%, ठीक है। तो हमारे पास जाइलिन का मिक्सचर है, मिक्सचर है तो हमारे पास ये तीनों पीक प्राप्त होंगी। देखो मैं आपको दोबारा से एक्सप्लेन करता हूँ। हमारे पास जाइलिन का मिक्सचर है जिसमें ऑर्थो भी है, मेटा भी है, पैरा भी है, यानी जो हमने कंपाउंड लिया उसमें ऑर्थो भी है, मेटा भी है, पैरा भी है। अब <coughs> टोटल कंपाउंड ये मिला के क्या हो रहा है? ये हो रहा है टोटल कंपाउंड मिला के 100%। तो अब हमें देखना है कि ऑर्थो की प्रतिशत कितना है इसमें, मेटा का प्रतिशत कितना है इसमें और पैरा का प्रतिशत कितना है इसमें। अब देखिए ऑर्थो की पीक की इंटेंसिटी क्या है, फिर मेटा की पीक की इंटेंसिटी क्या है, फिर पैरा की पीक की इंटेंसिटी क्या है। तो इनके पीक की क्या इंटेंसिटी है, इस इंटेंसिटी के अनुसार ही हम अंदाज़ा लगा पाएँगे कि उस पदार्थ की कितनी मात्रा है। अगर पीक की इंटेंसिटी ज़्यादा है तो अगर जैसे ऑर्थो वाली पीक की इंटेंसिटी ज़्यादा है, यानी कि उस मिक्सचर में ऑर्थो वाला पदार्थ ज़्यादा है, मेटा की इंटेंसिटी ज़्यादा है तो मेटा पदार्थ ज़्यादा है, पैरा की इंटेंसिटी ज़्यादा है तो पैरा पदार्थ ज़्यादा है। तो पीक की इंटेंसिटी के अनुसार हम ये कैलकुलेशन कर सकते हैं कि 100% में से ऑर्थो कितना प्रतिशत है, मेटा कितना प्रतिशत है और पैरा कितना प्रतिशत है। ये मैथमेटिकल कैलकुलेशन है, लेकिन तीनों पीक की जो टोटल इंटेंसिटी है वो टोटल इंटेंसिटी मिला के 100% होगी, है ना, ये बात है। अब देखिए नेक्स्ट इसमें है कि IR Spectroscopy का किसी केमिकल रिएक्शन यानी कि रासायनिक अभिक्रिया के अध्ययन के लिए यूज किया जा सकता है। अब वो यूज कैसे किया जाता है हम ये देखते हैं। देखिए हमने यहाँ एक रिएक्शन ली, रिडक्शन, रिडक्शन यानी अपचयन रिएक्शन ली। अपचयन में हम कीटोन का अपचयन करा रहे हैं अल्कोहल में। कीटोन के रूप में जो हमने काम में लिया है ये ब्यूटेन टू ऑन है, ये कीटोन है। इसका हम लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड से अपचयन यानी रिडक्शन करा के इसको परिवर्तित कर रहे हैं ब्यूटेन टू ऑल में, ठीक है। ये नीचे इसके लिए केमिकल और रिएक्शन भी पूरी दी हुई है, ये हम परिवर्तित कर रहे हैं। तो देखिए जब ये कीटोनिक ग्रुप इसमें था तब पीक आएगी 1700 के आजू बाजू में, तो इसमें आई है 1710 सेंटीमीटर की घात माइनस वन पे। लेकिन जब इसका ये लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड द्वारा अपचयन हो गया और अपचयन होके कीटोनिक ग्रुप के स्थान पे क्या बन गया, अल्कोहलिक ग्रुप बन गया है। और अल्कोहलिक ग्रुप में मैंने आपको पहले बताया था ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के बीच में सिंगल बंद होता है। ये जो सिंगल बंद होता है ये <coughs> स्ट्रेचिंग कंपन यानी स्ट्रेचिंग वाइब्रेशन शो करता है, तनन कंपन। और ये तनन कंपन की ऊर्जा उच्च होती है। उच्च ऊर्जा के कारण इसका IR spectra में जो अवशोषण बैंड है वो भी ज़्यादा पे प्राप्त होता है। कितने पे? 3200 से 3400 सेंटीमीटर की घात माइनस वन पे प्राप्त होता है। तो यहाँ देखिए हमारे पास ये जो बैंड है ये कितने पे प्राप्त हुआ है, 3300 सेंटीमीटर इनवर्स पे ये हमें बैंड प्राप्त हुआ। यानी कि पहले जब कीटोनिक ग्रुप था तो कितना था, 1710 पे, लेकिन कीटोनिक ग्रुप का अपचयन हो गया, जैसे जैसे अल्कोहलिक ग्रुप बन गया तो बैंड हमारे पास कितना आ गया है, 3300 सेंटीमीटर की घात माइनस वन पे हमारे पास ये बैंड प्राप्त हो गया है, ठीक है। तो जैसे जैसे हमारे पास ये 3300 सेंटीमीटर इनवर्स वाली पीक की इंटेंसिटी बढ़ती जाएगी, जैसे जैसे ये, मैं आपको और समझाता हूँ इसको थोड़ा अच्छे से एक्सप्लेन हूँ करता हूँ मैं। जैसे जैसे ये रिएक्शन आगे बढ़ती जाएगी वैसे ही वैसे ये कीटोनिक कंपाउंड की मात्रा कम होती जाएगी और ये अल्कोहलिक कंपाउंड की मात्रा बढ़ती जाएगी। तो जब कीटोनिक कंपाउंड की मात्रा कम होगी तो इसके लिए जो 1710 पे पीक प्राप्त होती है उस पीक की इंटेंसिटी अभिक्रिया के संपन्न होने के साथ साथ कम होती जाएगी, ठीक है। और अभिक्रिया जैसे जैसे संपन्न हो रही है हमारे पास क्या बनता जा रहा है, अल्कोहल बनता जा रहा है। तो ये अल्कोहल जब बनता जा रहा है तो अल्कोहल की मात्रा बढ़ रही है और मात्रा बढ़ने के कारण जो 3300 सेंटीमीटर की घात माइनस वन पे पीक आ रही थी वो पीक बढ़ती जाएगी। यानी कि इधर वाली पीक तो देखिए पहले बड़ी थी, फिर और छोटी हो गई, फिर और छोटी हो गई, फिर और छोटी हो जाएगी। और इस साइड वाली, इस साइड जो हमारे पास में उत्पाद है, उत्पाद की पीक हमारे पास में धीरे धीरे बढ़ती जाएगी, क्योंकि जिसकी जितनी मात्रा होगी उसकी पीक की इंटेंसिटी या तीव्रता उतनी ही होगी। ये चीज़ आई आपको समझ में? मतलब ये कीटोनिक ग्रुप की मात्रा तो कम होती जाएगी जैसे जैसे रिएक्शन संपन्न होती जाएगी और अल्कोहलिक ग्रुप की मात्रा बढ़ती जाएगी, तो इसकी पीक की तीव्रता इंटेंसिटी धीरे धीरे कम होती जाएगी और उत्पाद के पीक की तीव्रता यानी इंटेंसिटी धीरे धीरे बढ़ती जाएगी। तो इससे हम एक इस रिएक्शन को केमिकली स्टडी कर सकते हैं कि कितनी स्पीड से जो रिएक्टेंट यानी क्रियाकारक है उनके पीक की इंटेंसिटी कम होती जा रही है और उत्पाद की पीक की इंटेंसिटी किस स्पीड से धीरे धीरे बढ़ती जा रही है, है ना। अब IR Spectroscopy के अनुप्रयोग या एप्लीकेशन भाग में हम लास्ट टॉपिक को देखते हैं कि क्या IR Spectroscopy का यूज है। IR Spectroscopy का यूज है वो टोटोमराइजेशन में है। अब टोटोमराइजेशन होता क्या है? देखिए, टोटोमराइजेशन उन कीटोनिक ग्रुप में पाया जाता है जिसके पड़ोसी एटम पे एक एक्टिव यानी क्रियाशील हाइड्रोजन एटम होता है, तो वो हाइड्रोजन एटम अपनी जगह से हट के कीटोनिक ग्रुप के ऑक्सीजन पे आ जाता है और ऑक्सीजन को OH में कन्वर्ट कर देता है, यानी कि कीटोनिक ग्रुप से अल्कोहलिक ग्रुप में परिवर्तन कर देता है। यानी पहले तो क्या होता है कीटोनिक ग्रुप, बाद में वो किस प्रकार का बन जाता है अल्कोहलिक ग्रुप। तो इसको कीटो इनोल टोटोमरिज्म कहते हैं, यानी कीटो इनोल में बदल जाता है, इनोल यानी OH ग्रुप। अब OH ग्रुप में से वापस हाइड्रोजन हट के अपनी पूर्व वाली अवस्था में आता है तो वो ऑक्सीजन दोबारा से कीटोनिक ग्रुप में यानी कार्बन डबल बॉन्ड ऑक्सीजन में परिवर्तन हो जाता है। तो जब वो दोबारा से कार्बन डबल बॉन्ड ऑक्सीजन से परिवर्तन हो जाता है, यानी वो दोबारा से कीटोन में परिवर्तन हो जाता है। तो हम यहाँ देखें, देखिए ये आधा तीर तो जा रहा है दाईं तरफ, आधा तीर जा रहा है बाईं तरफ, इसका मतलब इनके बीच में साम्यावस्था है। कीटोनिक ग्रुप इनोलिक ग्रुप में परिवर्तन हो रहा है, फिर इनोलिक ग्रुप वापस कीटोनिक ग्रुप में, फिर कीटोनिक ग्रुप वापस इनोलिक ग्रुप में और इनोलिक ग्रुप वापस कीटोनिक ग्रुप में परिवर्तन होता है। ऐसा लगातार चलता रहता है। इसको हम IR Spectroscopy के द्वारा इसको स्टडी करते हैं। इसके जो एग्जाम्पल है उसमें हम एथाइल एसिटो एसिटिक एस्टर काम में ले रहे हैं। कौन सा? एथाइल एसिटो एसिटिक एस्टर। इसको हम शॉर्ट में ई ए ए भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? ई फिर ए और फिर ए, ए भी कैपिटल और दोनों ए भी कैपिटल, ठीक है। अब देखिए यहाँ ये हमारे पास है, तो पहला वाला है वो है कीटोनिक ग्रुप, क्योंकि यहाँ दोनों कौन से हैं? कीटोनिक ग्रुप है, सी डबल वन ओ। दूसरा वाला है हमारे पास इनोलिक ग्रुप। अब ये इनोलिक ग्रुप बना कैसे? देखिए मैं आपको बताता हूँ कौन सा वाला कार्बन, ये जो कार्बन है ना, दोनों कीटोनिक ग्रुप के बीच में जो कार्बन है, यहाँ कार्बन के साथ दो हाइड्रोजन है, तो एक हाइड्रोजन यहाँ से निकलता है और दोनों ऑक्सीजनों के साथ साम्यावस्था में बंध बनाता है। ये देखिए, अभी हाइड्रोजन निकला कहाँ से, यहाँ से निकला है, यहाँ से निकल के इन दोनों ऑक्सीजन के बीच जा रहा है। तो जब ये हाइड्रोजन दाईं तरफ वाले ऑक्सीजन के पास में जाता है तो दाईं तरफ वाली ऑक्सीजन OH में चेंज हो जाती है और बाईं तरफ वाला उस समय क्या रहेगा, कीटोनिक ग्रुप रहेगा, सी डबल बॉन्ड ओ। और जब ये हाइड्रोजन बाईं तरफ चले जाता है तो बाईं तरफ वाली ऑक्सीजन OH में परिवर्तन हो जाती है, तो फिर दाईं तरफ वाला जो ऑक्सीजन है वो किस में परिवर्तित हो जाएगा, कीटोनिक में। तो हाइड्रोजन जिस ऑक्सीजन की तरफ रहेगी वो तो OH में परिवर्तन हो जाएगा, दूसरी तरफ वाला किस में परिवर्तन हो जाएगा, कीटोनिक में। ठीक है, हाइड्रोजन जिस तरफ वो अल्कोहलिक में और हाइड्रोजन जिस तरफ नहीं है वो कीटोनिक है। ऐसे साम्यावस्था में हाइड्रोजन कभी दाएँ ऑक्सीजन की तरफ जाती है तो कभी बाएँ ऑक्सीजन की तरफ जाती है। अब हम कीटोनिक की बात करें तो इसमें सी डबल वन ओ है, तो इसके लिए जो पीक प्राप्त होती है हमें 1730, 1715, 1710, 1720 इसके आजू बाजू में प्राप्त होगी। लेकिन जो इनोलिक ग्रुप है, इनोलिक ग्रुप में क्या है, हाइड्रोजन ऑक्सीजन के साथ में साम्यावस्था में, कभी इस ऑक्सीजन के पास कभी इस ऑक्सीजन के पास, तो हाइड्रोजन ऑक्सीजन के साथ जुड़ के उसको OH में परिवर्तन करता है। OH में परिवर्तन होने के कारण ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के बीच में जो सिंगल बंध है उसमें तनन कंपन पाया जाता है। तनन कंपन के कारण पीक कितने पे आएगी, मैंने आपको पहले बताई थी, तनन कंपन के कारण पीक बत्तीस सौ तैंतीस सौ से ज़्यादा पे आएगी। तो इस OH ग्रुप की पीक कितने पर आ रही है, OH ग्रुप की पीक आ रही है तैंतीस सौ पे। जो एक ऑक्सीजन OH में तो उस समय दूसरा ऑक्सीजन कार्बोनिल में, तो कार्बोनिल वाली जो पीक है वो हमारे पास कितने पे आ रही है, वो आ रही है 1645 पे। ठीक है, तो ये चीज़ आपको आई समझ में। अब हम यहाँ देखते हैं कि देखिए, जब ये कीटोनिक में था तो 1700 के आजू बाजू पे पीक आ रही थी। 1700 के आजू बाजू पीक आने का मतलब है कि कीटोनिक ग्रुप ही स्थायी है। लेकिन जब ये इनोलिक में परिवर्तन होता है तो OH के कारण 3300 सेंटीमीटर की घात माइनस वन पे भी पीक आती है। ठीक है, तो वो तो आती है OH के कारण, लेकिन 1700 पे पीक नहीं आके वो कार्बोनिल ग्रुप की पीक 1645 पे आ जाए। अब 1645 पे क्यों आ गई, देखिए पहले वाले कंपाउंड में यानी कि यहाँ तो ये कार्बोनिल ग्रुप स्थायी है। ठीक है, कार्बोनिल ग्रुप में कार्बन डबल बंड ओ है, तो स्थायी होने के कारण मजबूत है, मजबूत है तो ज़्यादा फ्रिक्वेंसी यानी कि सत्रह सौ पंद्रह सत्रह सौ बीस पे हमें अवशोषण पीक दे रहा है आईआर स्पेक्ट्रा में। लेकिन यहाँ जब इनोलिक में परिवर्तित हो जाता है तो ओ एच ग्रुप बना लेता है, यानी सी डबल बंद ओ बंद भी अस्थायी हो जाता है ऑक्सीजन पे हाइड्रोजन के जुड़ने के कारण। वो बंद में डबल बंद के जो कैरेक्टर हैं, डबल बंद के जो गुण हैं वो गुण कम हो जाते हैं। तो डबल बंद के गुण कम होने के कारण जो पीक प्राप्त होती है वो सत्रह सौ पंद्रह सत्रह सौ बीस से कम पे प्राप्त होती है, कम पे यानी सोलह सौ पचास के आजू बाजू में, जैसे ये हमें यहाँ सोलह सौ पैंतालीस पे प्राप्त हो रही है। हम्म। तो ये टॉपिक समझ में आया बच्चों आपको? देखिए ये टॉपिक कई बार आप लोगों को एप्लीकेशन या अनुप्रयोग बताइए IR Spectroscopy के इस तरह से भी पूछ लिया जाता है। ये जनरल आपकी जानकारी के लिए भी टॉपिक इंपॉर्टेंट है, लेकिन मेनली जो इसमें कई बार छोटे क्वेश्चन आ जाते हैं वो इस तरह से आते हैं, जैसे मैं आपको बताता हूँ। कई बार ऐसा आ जाता है कि IR Spectroscopy के द्वारा आप हाइड्रोजन बॉन्डिंग यानी इंट्रामोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग और इंटरमोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग में कैसे अंतर करोगे, तो आप इसमें तीसरा वाला पॉइंट लिख सकते हैं, साथ में ऑर्थोनाइट्रोफिनॉल और पैरानाइट्रोफिनॉल का एग्जाम्पल भी दे सकते हैं। यानी जो तीसरे नंबर का अनुप्रयोग है उस पर अलग से क्वेश्चन आता है। उस क्वेश्चन में यह पूछा जाता है कि अंत्य आणविक हाइड्रोजन बंध और अंतर आणविक हाइड्रोजन बंध को आप IR Spectroscopy के द्वारा कैसे डिफ्रेंशिएट करोगे, दोनों में अंतर किस तरह से करोगे, ठीक है। और इस पे जो क्वेश्चन आता है वो इस तरह से आता है, ये छठे पे कि IR Spectroscopy के द्वारा आप कीटो इनोल टोटोमरिज्म को किस प्रकार से सही समझाओगे। तो कीटो इनोल टोटोमरिज्म को आप इजीली समझा सकते हो और उसके एग्जाम्पल को E A A ethyl aceto acetic ester का एग्जाम्पल भी दे सकते हैं। और एग्जाम्पल में आप इस एग्जाम्पल को देखिए, कीटोन और इनोल के पे कीटोन की तो सत्रह सौ पंद्रह बीस तीस पे आराम से आएगी, ये इनोल वाले में कीटोन वाली पीक को तो आप कम पे सौ करेंगे 1650 सेंटीमीटर की घात माइनस वन पे, और ओ एच वाली बत्तीस सौ तैंतीस सौ से ऊपर ही आएगी क्योंकि ओ एच में स्ट्रेचिंग फ्रिक्वेंसी पाई जाती है। यानी कि इसमें जो पॉइंट नंबर छः है उस पर अलग से क्वेश्चन आता है, और जो पॉइंट नंबर तीन है, पॉइंट नंबर तीन पे एक अलग से IR Spectroscopy का आप लोगों के क्वेश्चन आता है, है ना। तो होपफुली आपको ये समझ में आया होगा। अगली ही क्लास में हम जल्दी ही मिलेंगे, तब तक के लिए अब बाय और टेक केयर।